नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारी चनल बिहारी नॉन्स्टॉप न्यूज में तो चलिए बिहार की दस प्रमुख बड़ी खबरों को जानते हैं पटना हाइकोट का केंद्र और राज सरकार को निर्देश कहा ग्रेन फिल्ड एरपोर्ट जल्द बनाये सरकार पटना हाइकोट ने केंद्र और राज सरकार को बिहार में एक ग्रीन फिल्ड एरपोर्ट बनाने के लिए विचार करने को कहा है हाई कोट ने केंद्र और राज सरकार को आदेश दिया है कि दोनों सरकारे पटना और बेटा हवाई अड़ा के विकल्प के तौर पर राज में एक ग्रीन फिल्ड एयरपोर्ट मनाने पर विचार करे अभिजीत कुमार पांडे की जनहित याचिका को आंसिक तौर पर मंजूर करते हुए चीप जस्टिस संजय करोल और न्यायमूर्थी पर्त सार्थी की खंड़ पीट ने यह फैसला सुनाया है दरसल ग्रीन फिल्ड एयरपोर्ट बहुतायत जमीन पर अंतरराष्टे हवाई अड़ा के तौर पर सभी सुईधाओं के साथ तयार होता है बिहार में पट्टी के उपर बड़े-बड़े हवाई जहाज नहीं जा सकते ऐसे में बिहार को एक बड़े ग्रीन फिल्ड एयरपोर्ट की जरूरत है बिहार सरकार ने दी राहत अब अधिक आ रहा है बिजली बिल तो ना हो परिसान राज में शुरू होगी जांच पूरे बिहार के लोग यह दे किसी चीज को लेकर सबसे अधिक परिसान है तो यहाँ है अचानक से बढ़ता हुआ बिजली बिल लेकिन अब जल्द ही उनकी यहाँ परिसानी दूर होने वाली है इसको लेकर राज सरकार ने बड़ा फैसला किया है इसको लेकर सरकार के तरब से मुझे बार बार सुननी पड़ रही है अब इन सिकायतों से परिसान सियम नितीज कुमान ने बड़ा फैसला लिया है सियम ने अब इस पूरे मामले को लेकर मुझे सचीव को अपने तरीके से जाच करवाने का निर्देश दिया है उन्होंने दो टूप कहा कि मुझे कहीं भी इस अधिक का बिल दिया जा रहा है यहां बिलकुल गलत और बरदास्ट करने लायक नहीं है अब इसको लेकर हमने सभी जीलों के जिलादिकारी और मुझे सचीव से लेकर एक एक अधिकारी को यहां कह दिया है कि इसका जल्द से जल्द समाधान करें सबको कहा कि पूरे तोर प आ रहा है। जांच की सुईधा अब तक उपलब्द नहीं है। जांच की सुईधा अब तक उपलब्द नहीं है। इनमें 61 बसो को सीटी बस सेवा में सामिल किया गया है जिनमें 21 AC और 49 AC बसे हैं। इन बसो का परिचालन सुरू होने से नगर सेवा की बसो की कुल संक्या बढ़कर 145 हो गई है। 14 बसे लॉंग रूट में सामिल की गई हैं। इनमें 4 AC और 10 non AC बसे हैं। इनके सामिल होने से लंबे रूट की कुल बसो की संक्या बढ़कर 455 हो गई है। इनमें 6 AC और 449 non AC है। 61 CNG बसो के आने से सीटी बस सेवा पूरी तरह डिजल मुक्त हो गई। इसके सीटी बस के बेडे में सामिल होने के साथ ही 50 डिजल बसो को सीटी बस सेवा से बाहर निकाल दिया गया है। इससे पटना में परियावरन प्रदूसन का इस्तर भी काफी कम होगा। IRCTC ने जारी किया नया मेन्यू काड़ अब टेन में मिलेगा लिटी चोखा और खिचरी के साथ ये सभी डिस। के लिटी चोखा वा खिचरी से लेकर दी गई है। अधिकारियों के मताबिक सुक्रवार को पूरुमध रिल्वे ने खुलने वाली अधिक्तम मेल एक्सप्रेस ट्रेनों में बिहार के प्रसिद वेंजनों को परोसा गया है। ट्रेन में डायविटीज यात्रियों को अब उबला हुआ वेजिटेवल, दूद के साथ ओट्स, कॉर्ण फ्लैक्स, वगेहूं के आटे के ब्रेड के साथ ओमलेट देने की तैयारी की जा रही है। अब टेन में रात में सोते समय, जो यात्री मांग करेंगे, उनको गर्म दूद भी दिया जाएगा। 250 मिली लीटर दूद के लिए 20 रुपई ये देने होंगे, यह सुविधा बच्चे वबुजुर्गों को ध्यान में रखकर सुरू की गई है। पहली बार 38 जिलों में इतनी ही नियोजन इकाई गठित की जाएगी, सारी मेगा सुची योगता और सिक्चक पात्रता परिक्चा के आधार पर बनेगी और जिला प्रसासन के नित्वित में बहाली होगी। बिहाग के सिक्चा मंत्री चंद्रे सेखर ने सुक्रुवार को पीट कर काया की जल्द ही साथवे चरन के लिए विज्यापन जारी होने वाला है। प्रदेश में सिक्चकों के चैन के लिए बनाई जा रहे ही नई सिक्चक नियामावली में बड़ा परिवर्तन किया गया है। बिहार हेल्थ युनिवर्सिटी अप्रेल से होगा एक्टिव, मेडिकल और नर्सिंग की पढ़ाई में होगा बड़ा बदलाव, जाने पूरी बार। बिहार के चिकिच्चा बिज्ञान छेत्र के सभी संगस्थान, पहले अप्रेल से अडियभट ग्यान विज्ञान से निकल कर 9 स्थापित बिहार स्वास्थ बिज्ञान विस्विधाले पट्ना के नियंतरन में चले जाएंगे, स्वास्थ सचीव के सेंतिल कुमार की सभी सरकारी चिकित्सा, महाविद्धाले, डेंटल कॉलिज, सरकारी नर्सिंग संगस्थान, फार्मेसी संगस्थान और बारा मेडिकल संगस्थानों को बिहार स्वास्त बिग्यान विसे विद्धाले से सम्मध किया जाए पटना में बिहार का पहला फ्लोटिंग रेस्टोरेंट डिप्टी सेम तिजश्वी यादव ने सुक्रवार को किया बिहार में परियतन विभाग गंगा नदी में परियतन को बढ़ावा देने के उद्देश से फिर से सुरू किया गया है अब आप पटना में तैरते हुए खाने का लुप्त उठा सकेंगे तेजस्य यादाव ने उद्गाटन के दौरान कहा कि विभाग और हम सबने मिलकर फिर से इसे सुरू किया है जिससे लोग यहां आएं और परियटक के तौर पर इसका लुप्त उठाएं इस रेस्टोरेंट में एक साथ 48 लोग बैटकर खा सकते हैं इसके साथ डबल क्रूज में दो कमरे हैं जिसमें एक विभाइपी लाउंज और एक प्राइवेट लाउंज दिया गया है इसमें दो फ्लोर हैं बता दे कि बिहार सरकार ने गंगा में परियटन को बढ़ावा देने के लिए इस फ्लोटिंग रेस्टोरेंट को साल 2009 में दो करोड रुपईये में खरीदा था जिसके बाद यह बिहार का पहला फ्लोटिंग रेस्टोरेंट है बिहार में डायल 112 के लिए 7808 पुलिस कर्मियों की होगी बहाली, तीन राउंड में होगी तैनाती बिहार पुलिस मुख्याले ने इमर्जंसी रिस्पॉंस सपोर्ट सिस्टम यानि की डायल 112 को लेकर पहले चरण में बहाल होने वाले पुलिस वा गैर पुलिस समवर के 7808 पदों को लेकर इस्तरित कार योजना तयार की है इनमें सबसे अधिक 5856 पदों पर सिपाही वा चालक सिपाही की बहाली होगी इसके अलावा 169 पदों पर इंस्पेक्टर, 887 पदों पर एसाई और 594 पदों पर एसाई तैनात किये जाएंगे इस चरन में कुल 7808 पदों पर बहाली से राज सरकार पर सलाना 421.30 करोड रुपए का राजस्व बोज बढ़ेगा पुलिस मुख्याले के मुताबिक 3 चरन में सभी 7808 करमियों को तैनात किया जाएगा पहले चक्र में कमांड हुआ कंट्रोल सिंटर के लिए 391 करमियों के अवसकता है इन पर सलाना 21.45 करोड रुपए का व्याय होगा केंद्रिया बजट में बिहार को मिले 7 और एकलब्य स्कूल इन दो जीलों में इसी सत्र से होगी पढ़ाई बिहार में 7 और एकलब्य स्कूल खुलेंगे अब तक 3 जीलों में एकलब्य स्कूल खुल चुके हैं ऐसे में बिहार में कुल 10 एकलब्य विद्दाले हो जाएंगे अभी केवल जमुई में बच्चों का दाखिला हुआ है क्यामूर के अधोरा और पस्चिम चंपारन के रामनगर में भौन बन रहा है उम्मीद है कि इस सत्र से यहां भी बढ़ाई सुरू हो जाएगी इन दोनों जगहों पर भी 700 से लगभग नामांकन होगा इन तीन जिलों के अलावा पिहार में साथ और जगहों पर एकलव विद्दालई खूलने का नेने लिया गया है इन साथ एकलव विद्दालई के लिए अब जगह चिन्नित की जा रही है